चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं Economics. देखिए, आप लोग सोच रहे होंगे कि अभी मैं इस सीरीज़ को लेके क्यों आया हूँ Economics की, ये तो मैं बाद में लेके आने वाला था, सब हम लोग मेंस करेंगे। देखिए, इसको अभी लाने का पर्पस यही है, जब मैंने आप लोगों के लिए 15 डेज़ का टास्क दिया था जिसमें मैंने आपका Economics जो एन सी ई आर टी है वो कवर कराई थी। इसी के साथ मैं टेलीग्राम पर आप लोगों का टेस्ट लेता था डेली। तो जब मैं Economics के टेस्ट ले रहा था तो आप लोगों की संख्या लगातार कम होती जा रही थी। जब मैंने आपसे पूछा था कि आप लोग Economics का टेस्ट क्यों नहीं दे रहे हैं, तो आप लोगों ने कहा था कि इसकी जो डिमांड है वो हम समझ नहीं पा रहे हैं, इसलिए टेस्ट देते हुए अच्छा नहीं लगता है। तो मैंने कहा था चलिए कोई बात नहीं, मैं आपके लिए जल्दी एक सीरीज़ लेके आऊँगा Economics की और उसमें मैं आपको पूरा Economics समझाऊंगा। देखिए, इसीलिए ये सीरीज़ लेके आया हूँ। ये इतनी सिंपल है, शायद आपको ऐसी सीरीज़ कहीं देखने को मिलेगी जिसमें मैं आपको पूरा Economics एक स्टोरी के फॉर्म में समझाऊंगा और आपको एग्जाम्पल बनाऊंगा। एग्जाम्पल आप समझिए, आप अपनी जिस तरह फैमिली को जानते हैं इस तरह आप Economics को जानने लगेंगे कुछ ही दिनों में। ओके, चलिए अगर हम Economics की बात करें तो आपको इसमें 12 से लेकर के 20 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो पीटी एग्जाम है ias और PCS का। इसके अलावा आप देखेंगे कि जो मेंस होता है, इंटरव्यू होता है और ऐसे होता है, इसमें भी काफ़ी हेल्प करता है जो Economics है। इसीलिए Economics को आपको छोड़ना नहीं है, जिस तरह से आपने टेलीग्राम पर इसका टेस्ट देना छोड़ दिया। चलिए, आप लोगों को Economics में बहुत ही इंटरेस्ट आएगा। साथ में ये ना केवल ias PCS के लिए इंपॉर्टेंट है, अगर आप लोअर देते हैं, SSC देते हैं, अगर बैंक के एग्जाम देते हैं, इनके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसीलिए Economics आपको छोड़ना नहीं है। ओके, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं Economics. देखिए, दो वीडियो देखने के बाद आप खुद समझेंगे कि Economics है ये बहुत ही सरल है। इसको देखिए किस तरह से मैं आपको समझाता हूँ पूरा Economics, जो आपको बिल्कुल भी डिफिकल्टी नहीं आएगी। जैसे आपको ज्योग्राफी, हिस्ट्री अच्छा लगता है, इसी तरह आपको Economics भी अच्छा लगेगा और इससे कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। तो इस video में यानी कि जो हमारा ये सेशन होने वाला है, इसमें मैं आपके सारे फंडामेंटल क्लियर करूंगा। साथ में जब हमारा फरवरी मार्च का टाइम होगा, जिस समय बजट, इकोनॉमिक सर्वे और इंडिया ईयर बुक आ जाएगा, इस समय मैं करंट अफेयर का कंपाइलेशन दे दूंगा जो इकोनॉमिक, economy का होगा सारा। ओके, चलिए यहाँ पर हम कुछ फैक्चुअल देख लेते हैं। अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखे होंगे तो आपने देखा होगा कि इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन अगर आप ias में देखेंगे तो वहाँ पर ये डायरेक्ट नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन आपको ऑब्जेक्टिव के रूप में एक ऑप्शन के रूप में देखने को मिलेगा। ओके, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर इस तरह से पूछा जाता है कि फादर ऑफ मॉडर्न economy. देखिए यहाँ पर एक वर्ड है मॉडर्न economy, केवल Economics नहीं दिया रखा है बल्कि मॉडर्न Economics दिया रखा है। अगर हम बात करें कि आधुनिक अर्थशास्त्र के पितामह कौन है, तो वो हैं एडम स्मिथ। ये कौन है? ये एडम स्मिथ है। इन्हीं को आधुनिक अर्थशास्त्र के पिता के रूप में जाना जाता है। ना केवल इन्हें आधुनिक अर्थशास्त्र के पिता के रूप में जाना जाता है, बल्कि इन्हें जो पूंजीवाद है, कैपिटलिज्म है, यहाँ पर कैपिटलिज्म का मतलब होता है पूंजीवाद, देखिए जैसे पूंजीवाद हो गया, समाजवाद हो गया, साम्यवाद हो गया, फांसीवाद हो गया, नाजीवाद हो गया, समाजवाद हो गया, इन सारे वाद के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा क्योंकि इसमें बात लगा हुआ है। देखिए ये मजाक की बात है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये विचारधाराएं हैं, इन्हीं के ऊपर हमारा जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स है वो आपको देखने को मिलेगा। अगर आपने हिस्ट्री पढ़ा होगा, अगर वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि कैसे हमारी जो विश्व की राजनीति है, वर्ल्ड जो पॉलिटिक्स है, वो कैसी इन विचारधाराओं के ऊपर चा, चारों तरफ आपको घूमती हुई दिखाई देगी। ओके, तो इनके बारे में हम बहुत ही विस्तृत से जानेंगे, लेकिन यहाँ पर इतना ही आप जानिए जो कैपिटलिज्म है उनके फादर कौन है, एडम स्मिथ। लेकिन यहाँ पर इन्हें एडम स्मिथ को पूंजीवाद के पिता के रूप में जाना जाता है, लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे इनके विचारों में आपको समाजवाद यानी कि सोशलिज्म के तत्व भी देखने को मिलेंगे। देखिए बाद में जो पूंजीवाद था वो काफ़ी कट्टर हो गया था, वो एकदम ऐसा लगता था कि वो पूंजीपतियों का ही सपोर्ट करता है, जो नीचे तबके होते हैं उनका सपोर्ट नहीं करता है, यानी गरीब लोगों का सपोर्ट नहीं करता है। लेकिन ऐसा नहीं था। देखिए इनकी विचारधाराओं में इन्हों-, इनकी कोटेशन है जो काफ़ी फेमस है। अगर आप पूंजीवाद के ऊपर अगर एक लेख लिखते हैं, एक ऐसे लिखते हैं, तो आप इस कोटेशन को दे सकते हैं, तो अपने जो विचार हैं उनको और ज़्यादा स्ट्रांग बना सकते हैं। इन्होंने देखिए इसमें कहा है कि it is not very unreasonable, यानी कि यह बिल्कुल अस्वाभाविक नहीं है कि अगर जो रिच पर्सन होते हैं उन्हें कंट्रीब्यूट करना चाहिए, कहाँ, पब्लिक एक्सपेंस में, यानी कि अगर वो वेलफेयर के लिए अगर पैसे देते हैं तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं है। ना केवल अपने रेवेन्यू में, मतलब जो उनका अनुपात है रेवेन्यू का, ना केवल उतने में बल्कि उससे ज़्यादा, something more than in the proportion, मतलब उन्हें अपने अनुपात से ज़्यादा खर्च करते हैं, वो भी गलत नहीं है। मैं आपको एक एग्जाम्पल के रूप में समझाऊं तो अगर कोई रिच पर्सन जिसकी इनकम सौ रुपये है, मानते हैं वो रिच पर्सन है, अब ये मत बोलिएगा अगर किसी की सौ रुपये इनकम है तो वो रिच कैसे हो गया। ठीक है, हम एग्जाम्पल लेते हैं तो छोटा सा ही लेते हैं। ओके, अगर मानते हैं किसी की इनकम सौ रुपये है तो वो रिच पर्सन है। ओके, अगर इसको इसका दस परसेंट, दस परसेंट यानी कि सौ रुपये का दस परसेंट उसे खर्च करना है तो कितना हुआ, दस रुपये हुआ। ओके, तो इन्होंने कहा ना केवल ये दस रुपये को बल्कि अपने अनुपात से ज़्यादा, देखिए यहाँ पर प्रोपोर्शन का मतलब होता है अनुपात, तो अनुपात से ज़्यादा अगर वो खर्च करता है ये भी गलत नहीं है, यानी कि वो अगर बीस बाईस रुपए भी खर्च करना चाहता है या उसे खर्च करने पड़ते हैं तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं है, ये बिल्कुल सही है। तो यानी कि आप कहीं ना कहीं देखेंगे कि ये जो गरीब लोग थे उनके कल्याण की भी बात यहाँ पर कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप अपनी कोटेशन में इसको दे सकते हैं, बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो ऐसी चीज़ों को आपको जानना बहुत ज़रूरी होता है। देखिए मेंस की राइटिंग अगर आप अच्छे से करना चाहते हैं तो आपको इस तरह की कोटेशन, इस तरह की चीज़ें होती हैं वो याद रखनी पड़ेंगी, जिससे आप अपने व्यूज़ को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। यहाँ पर Economics की कोटेशन है जो काफ़ी फेमस है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Economics क्या है, एक ऐसा विज्ञान है जो कल को डिफाइन करता है, जो कल की व्याख्या करता है, और जो कल जो व्याख्या हुई थी वो आज सही नहीं है, ये भी ये बताता है। देखिए Economics ये बात सच है कि Economics ही सब कुछ निर्धारित करता है कि हमारा भविष्य कैसा होगा। हम जो इतनी मेहनत कर रहे हैं, ias बनना चाहते हैं, PCS बनना चाहते हैं, अच्छी जॉब पर जाना चाहते हैं, क्यों जाना चाहते हैं? क्योंकि हम चाहते हैं हमारी आर्थिक कंडीशन अच्छी हो, जिससे हमारा लिविंग स्टैंडर्ड है वो भी बेहतर बनेगा। देखिए जो हमारी अगर पैसे हम पर अच्छे से होंगे तो हम अच्छे से एक्सपेंड भी कर पाएंगे, उन्हें खर्च कर पाएंगे। तो इसीलिए सब कुछ हम वर्क कर रहे हैं ना। तो ये सच है कि economy सब कुछ निर्धारित करता है। ओके, तो economy बहुत कुछ अपना जो रोल है वो बहुत ज़्यादा प्ले करता है। चलिए हम यहाँ पर देखते हैं Economics. अगर हम Economics की बात करें, इस वर्ड की बात करें, ये कहाँ से निकल के आया, तो एक ग्रीक का शब्द था, वहां से Economics निकल के आया। ओके, वो कौन सा वर्ड है? वो ओइकोनोमिया है। ये ओइकोनोमिया एक वर्ड है जिससे निकला है Economics. ओके, अगर हम ओइकोनोमिया की बात करें तो ये दो शब्दों से मिलकर बना है, एक ओइकोस, दूसरा नोमोस। ओके, जब हम इन दोनों को जोड़ देंगे तो हमें क्या मिलेगा? ओइकोनोमिया मिलेगा। अगर हम ओइकोस की बात करें, इसका मतलब होता है हाउस होल्ड या फैमिली। ओके, और नोमोस का मतलब होता है मैनेजमेंट। ओके, तो अगर हम इसको निकालेंगे, फैमिली का मतलब घर या परिवार और मैनेजमेंट का मतलब होता है प्रबंधन। अगर हम इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या होगा? घर के प्रबंधन करने की प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं? Economics कहते हैं। यानी कि इसकी जो प्रक्रिया होती है इसी को हम क्या कहते हैं? Economics कहते हैं। लेकिन ये डेफिनेशन है, ये केवल शाब्दिक अर्थ है, ये बहुत ही छोटे लेवल पर है। आज जो Economics है उसका दायरा बहुत बढ़ गया है। इसके अंतर्गत ना हम केवल एक घर की जो आर्थिक क्रियाएं हैं उनका प्रबंधन करते हैं, बल्कि हम इसके द्वारा ना केवल घर बल्कि हम किसी राज्य, किसी देश या पूरे विश्व की आर्थिक क्रियाओं का हम अध्ययन कर सकते हैं। तो आज जो Economics है वो काफ़ी विस्तृत हो गया है। चलिए हम लोग इसकी डेफिनेशन देखते हैं कि आखिर अर्थशास्त्र क्या है, Economics क्या है। आपसे कोई पूछ सकता है कि Economics क्या है। अगर आप किसी भी विषय का अध्ययन करते हैं तो आपको पता होना चाहिए ऐसी चीज़ें। और ये क्वेश्चन में भी बहुत बार पूछी जाती है। देखिए किस तरह से क्वेश्चन पुट अप किया जाता है और किस तरह से आपको लिखनी है। तो देखिए मैं बहुत अच्छी आपको एक डेफिनेशन बताता हूँ। अगर आपसे कोई पूछता है, आप अपने आप को यहाँ पर एग्जाम्पल रखिए, मैं आपसे पूछता हूँ कि अर्थशास्त्र क्या है, Economics क्या है, तो आप सोचेंगे क्या है, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। आपको सिंपली बोलना है अर्थशास्त्र एक विषय है, यानी कि क्या है, एक सब्जेक्ट है, आपको इतना ही बोलना है सिर्फ। अर्थशास्त्र क्या है मैंने पूछा, आप बोलेंगे अर्थशास्त्र एक विषय है। मैं पूछूंगा आपसे कि ये कैसा विषय है, तो आप कहेंगे इस जो अर्थशास्त्र एक ऐसा विषय है जिसके अंतर्गत हम वस्तुओं यानी कि जो गुड्स होती हैं और सर्विसेज यानी कि सेवाओं के उत्पादन, वितरण और उपभोग की प्रक्रिया, यानी कि इन तीनों की जो प्रक्रिया है, प्रक्रिया है इसका अध्ययन करना ही क्या कहलाता है, अर्थशास्त्र कहलाता है। आप देखिए, मैं आपको बहुत अच्छे से इसको समराइज वे में समझाता हूँ। देखिए अब आपको क्या करना है, अगर मैं पूछूं Economics क्या है तो आपको कहना है अर्थशास्त्र एक ऐसा विषय है जिसके अंतर्गत हम वस्तुओं, सेवाओं के उत्पादन, वितरण और उपभोग की प्रक्रिया का अध्ययन करते हैं। ओके, इसी को हम अर्थशास्त्र कहते हैं। देखिए अगर आप डेफिनेशन लिखते हैं तो बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं, वो गुड्स यानी कि जो वस्तुएं होती हैं उन्हें लिख देते हैं, लेकिन सेवाओं को वो भूल जाते हैं लिखना। तो ऐसे में क्या होगा, ये आपकी डेफिनेशन गलत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर आप कोई भी टॉपिक होता है, कोई भी सब्जेक्ट होता है, उसके कुछ कीवर्ड होते हैं, ये ध्यान रखिए, उसके कुछ कीवर्ड होते हैं। अगर इन कीवर्ड को आपने मिस कर दिया तो आपकी जो डेफिनेशन है या आपका जो टॉपिक है वो गलत हो जाएगा। आपको इन जो कीवर्ड है इनको कभी भी मिस नहीं करना है, बल्कि आप इसको किसी भी तरह से लिख सकते हैं, अपनी सिंपल लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, लैंग्वेज कैसी भी हो, लेकिन आपको ये कीवर्ड कभी भी नहीं भूलने हैं। ओके, जैसे कि अगर कुछ लोग होते हैं उत्पादन वितरण इसमें लिख देते हैं लेकिन उपभोग भूल जाते हैं। देखिए उपभोग भी लिखना, जो कंजम्पशन होता है वो भी इंपॉर्टेंट है। केवल उत्पादन वितरण का हम क्या करेंगे जब जब तक हमारी उपभोग की मांग नहीं होगी। ओके, तो इसको भी लिखना बहुत जरूरी है। तो देखिए क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है कि अर्थशास्त्र एक ऐसा विषय है जिसके अंतर्गत हम वस्तुओं, देखिए क्वेश्चन पूछा है, क्वेश्चन ध्यान से सुनिए कि अर्थशास्त्र क्या है, तो वो नीचे ऑप्शन में देगा अर्थशास्त्र एक ऐसा विषय है जिसके अंतर्गत हम वस्तुओं के उत्पादन, वितरण, उपभोग का अध्ययन करते हैं। तो वो नीचे लिख देगा जो सही कथन का चयन करें या गलत कथन का चयन करें। तो उसने क्या लिखा है, सिर्फ वस्तुएं लिखा है। नहीं, हम केवल वस्तुओं का अध्ययन नहीं करते हैं, बल्कि हम इसमें सेवाओं को भी इंक्लूड किया है। ओके, तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। अगर आप इन चीज़ों को ध्यान में रखते हैं तो आपकी कभी भी डेफिनेशन गलत नहीं होगी और कभी भी आप गलत नहीं करेंगे। तो आपको इसकी एक डेफिनेशन मिल गई कि अर्थशास्त्र क्या है, एक ऐसा विषय है जिसके अंतर्गत हम वस्तुओं, सेवाओं के उत्पादन, वितरण और उपभोग की जो प्रक्रिया है, इसकी जो प्रक्रिया है, इसी का अध्ययन करना क्या कहलाता है, अर्थशास्त्र कहलाता है। अब आप एक क्या लीजिए, यहाँ पर एक नोटबुक ले सकते हैं और इसमें एक डेफिनेशन और एक की पॉइंट है, ये लिख लीजिए। अगर आपको अगर आपको ये पीपीटी चाहिए, अगर पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पर मुझसे ज्वाइन हो सकते हैं, उसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे एसएमएस करिए कि मुझे Economics की पीडीएफ चाहिए तो आपको मैं सेंड कर दूंगा। ओके, चलिए हम लोग देखते हैं Economics, आखिर हम इसका अध्ययन कैसे करते हैं। देखिए ये video है, ये सेशन है, ये लेक्चर है, ये बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से है। इसमें हम वन बाई वन चीज़ें करके देखेंगे और मैं आपको पूरा Economics बहुत अच्छे वे में समझाने वाला हूँ, इसीलिए इसको ध्यान से देखिए और स्किप ना करिए। अगर आप लोग प्रीवियस video ना देखे हो तो उसको देख लीजिए। मान लीजिए जैसे सेकंड video मेरी आ गई है, उसको आप देख रहे हैं, उससे पहले क्या करिए, दूसरी video पहले देख लीजिए जो पहले आ चुकी है, जिससे क्या होगा आपकी कनेक्टिविटी बन पाएगी। क्योंकि Economics है वो हर टॉपिक उसका जो आगे से रिलेटेड है। ओके, तो इसलिए पहले आपको पीछे वाला देखना है, फिर आपको आगे वाला देखना है। चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं Economics. देखिए Economics काफ़ी बड़ा सब्जेक्ट है, इसीलिए हमने इसका कई भागों में इसको डिवाइड कर दिया, इसका वर्गीकरण कर दिया। वर्गीकरण करके हमने इसका अध्ययन करना स्टार्ट किया। लेकिन इसका वर्गीकरण कई तरह से किया जाता है। ओके, कई लोगों ने इसका वर्गीकरण किया, लेकिन हम जो वर्गीकरण सबसे ज़्यादा मान्य है उसी का अध्ययन करते हैं। देखिए आपको ये वर्गीकरण दिख रहा है, ये किसने किया है? एक नॉर्वे के अर्थशास्त्री थे, जो नॉर्वे है उसके एक अर्थशास्त्री थे रैगनर। कौन थे? रैगनर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं, आप लोग यहाँ पर देख लीजिए। रैगनर है, इन्होंने ही Economics को दो भागों में बांटा, एक माइक्रो Economics, मैक्रो Economics और दूसरा माइक्रो Economics. आप इसको इधर और इधर भी लिख सकते हैं, ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप माइक्रो को इधर लिखना चाहते हैं, मैक्रो को इधर, तो लिख सकते हैं। देखिए रैगनर के बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि ये पहले व्यक्ति हैं, देखिए ये पहले व्यक्ति हैं जिन्हें 1969 में नोबेल पुरस्कार मिला। क्या मिला? नोबेल पुरस्कार मिला। किसमें? अर्थशास्त्र में। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला, ऐसे प्रथम व्यक्ति हैं। और हम लोग जानते हैं नोबेल पुरस्कार जब मिलता है तो जनरली एक इंसान को नहीं मिलता है, कई सारे लोगों को जनरली मिलता है। तो इसी की तरह इसी समय रैगनर के साथ में एक और व्यक्ति थे टिम्बरबर्ग। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं टिम्बरबर्ग थे। इन दोनों को एक साथ मिला था नोबेल पुरस्कार, किसमें? अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। इसीलिए रैगनर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन्होंने अपना जीवन काफ़ी हद तक दिया था Economics के लिए और काफ़ी योगदान दिया था इसमें, इसीलिए इन्हें क्या दिया गया? नोबेल पुरस्कार दिया गया। ओके, चलिए हम लोग देखते हैं कि इस Economics को किस तरह से वर्गीकरण किया गया है और क्यों किया गया है। देखिए जो Economics है उसे हम दो भागों में बांट करके देख सकते हैं, एक मैक्रो Economics, दूसरा माइक्रो Economics. देखिए मैक्रो का मतलब होता है व्यापक, इसका मतलब होता है व्यापक, और इसका मतलब होता है माइक्रो का मतलब होता है सूक्ष्म। हम लोग जानते हैं माइक्रो का मतलब छोटा होता है। ओके, इसका मतलब होता है सूक्ष्म। अब आप बोलेंगे कि माइक्रो Economics के अंतर्गत हम क्या करते हैं और मैक्रो Economics के अंतर्गत क्या करते हैं। तो माइक्रो Economics के अंतर्गत हम क्या करते हैं, आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं।
आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। तो आप कहेंगे अच्छा मैक्रो Economics के अंतर्गत क्या, क्या करते हैं? इसके अंतर्गत भी हम क्या करते हैं, आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। देखिए आपको बहुत अच्छे से ये चीज़ें हैं क्लियर हो जाएंगी। अगर आपने एक बार अच्छे से वीडियो देख ली तो आपको दोबारा पढ़ने की भी जरूरत नहीं। और यहाँ से ही मैं आपको क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस कराऊंगा। ओके, तो अगर आपसे पूछा जाए माइक्रो Economics के अंतर्गत क्या करते हैं, तो हम आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। और मैक्रो Economics के अंतर्गत क्या करते हैं, इसके अंतर्गत भी हम आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। तो आप कहेंगे इन दोनों में अंतर क्या है? देखिए यहाँ पर क्या है, माइक्रो Economics, इसीलिए हम यहाँ पर छोटे लेवल पर आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। मतलब सूक्ष्म लेवल पर अगर हम आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करें तो हम क्या कहेंगे, माइक्रो Economics है। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हमें किसी व्यक्ति की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करना हो, आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करना हो, तब हम इसे किसके अंतर्गत करेंगे, माइक्रो Economics के अंतर्गत करेंगे। अगर हमें किसी परिवार की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करना हो तो हम किसके अंतर्गत करेंगे, माइक्रो Economics के अंतर्गत करेंगे। अगर हमें एक औद्योगिक इकाई होती है, जैसे कारखाने हो गए, फैक्ट्री हो गई, इसकी आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करना हो तो हम किसके अंतर्गत रखेंगे, उसे माइक्रो Economics के अंतर्गत रखेंगे। इसी, इसी तरह अगर हमें छोटे लेवल पर, जैसे कि एक कस्बा हो गया, एक गांव हो गया, इनकी आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करना हो तो हम किसके अंतर्गत करेंगे, माइक्रो Economics के अंतर्गत करेंगे। लेकिन अगर हमें बड़े लेवल पर किसी राज्य, किसी देश या फिर पूरे कॉन्टिनेंट की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करना हो तो किसके अंतर्गत करेंगे, हम मैक्रो Economics के अंतर्गत करेंगे। जैसे इसके द्वारा हम क्या क्या निकाल सकते हैं, इकोनॉमिक ग्रोथ हो गया, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो गया, किसी देश की इकोनॉमिक ग्रोथ हो गई, किसी देश का इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो गया, वहाँ की मौद्रिक नीतियाँ हो गई, बेरोजगारी हो गई। इसी तरह नेशनल इनकम जैसे राष्ट्रीय आय होती है, जीडीपी हो गई, एनएनपी हो गई। तो इस तरह की चीज़ें अगर हमें निकालनी हो तो हम उसे किसके अंतर्गत रखेंगे, तो उसे हम मैक्रो Economics के अंतर्गत रखेंगे। क्यों? क्योंकि हम इसमें व्यापक चीज़ों का अध्ययन करते हैं, क्योंकि इसमें मैक्रो का मतलब क्या होता है, व्यापक। तो आपने यहाँ पर क्या देखा, आपने देखा, आपने वर्ड देखा, उसी से आप बता सकते हैं कि यहाँ पर माइक्रो था तो इसीलिए हम यहाँ पर छोटी लेवल पर आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन कर रहे हैं। और मैक्रो का मतलब व्यापक होता है, बड़ा होता है, इसीलिए यहाँ पर बड़े लेवल पर हम आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन कर रहे हैं। ओके, अब देखिए क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, और क्वेश्चन को देखिए कभी कभार क्या होता है, वो इन शब्दावलियों को दे देता है। जैसे मैक्रो का मतलब होता है समष्टि और माइक्रो का मतलब होता है व्यष्टि। इनको आप जरूर से जरूर दे-, देख लीजिए, क्योंकि मैक्सिमम टाइम वो इन्हीं में पूछता है, समष्टि और व्यष्टि, और लोग इसीलिए कंफ्यूज होकर क्वेश्चन गलत कर देते हैं। तो आपको इनको जरूर पढ़ना है, इनको जरूर नोट करना है अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो। ओके, अब देखिए क्वेश्चन कैसे पुटअप करता है वो देखिए, वो पूछता है माइक्रो Economics के अंतर्गत। क्वेश्चन उसने यहाँ से किया, क्वेश्चन कैसे पूछता है, माइक्रो Economics के अंतर्गत हम आर्थिक समृद्धि, आर्थिक विकास, मौद्रिक नीतियों का अध्ययन करते हैं। अब वो बोलेगा सही कथन का चयन करें, सही कथन का चयन करें, और लास्ट में दे देगा नन ऑफ this. Okay, अब देखिए क्वेश्चन उसने किया यहाँ से कि माइक्रो Economics के अंतर्गत हम आर्थिक समृद्धि, आर्थिक विकास, मौद्रिक नीतियों का अध्ययन करते हैं। तो आपको पता है कि हम माइक्रो Economics के अंतर्गत सूक्ष्म लेवल पर आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं, ना कि हम जो इन चीजों का। तो आप आराम से समझ गए, आपने क्वेश्चन को पकड़ लिया। ओके, तो इससे क्या होगा, आप क्वेश्चन को कभी गलत नहीं करेंगे। ओके, अगर वो इस तरह से पूछता, अब देखिए वो इस तरह से पूछेगा कि मैक्रो Economics के अंतर्गत, मैक्रो Economics के अंतर्गत हम किसी औद्योगिक इकाई और गांव की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं, तो आपको पता है नहीं, मैक्रो का मतलब होता है व्यापक, इसके द्वारा हम आर्थिक समृद्धि, आर्थिक विकास, मौद्रिक नीतियां, ऐसी चीजों का अध्ययन करते हैं। तो आप आराम से लगा सकते हैं। यानी कि वो क्वेश्चन हो सकता है इधर से पूछा और इधर ही के ऑप्शन दे दे, फिर वो बोलेगा सही कथन का चयन करें या फिर गलत कथन का चयन करें, या फिर वो इस तरह से मल्टी ऑप्शन में भी दे सकता है और डायरेक्ट भी पूछ सकता है। तो अगर आपने एक बार अच्छे से देख लिया है तो आप कभी भी गलत नहीं करेंगे, और मैंने आपको इतनी इजी वे में समझाया कि आप इसको कभी भी गलत नहीं करेंगे। ओके, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए जो मैं आपको बता रहा था, हमारा जो एक फ्री ऑफ कॉस्ट मैंने एक पूरा प्रोग्राम लॉन्च किया जो वन ईयर का है, जिसमें मैं आपके फोर मंथ में मैंने आपका फंडामेंटल क्लियर कराया। इसमें मैंने सारी एनसीईआरटी आपकी कवर कराई है। ओके, जैसे कि आप देख सकते हैं कि अगस्त में मैंने ज्योग्राफी एनवायरनमेंट कवर कराया था, सितंबर में history and art and culture cover कराया था, और इसमें अक्टूबर में पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन। अभी हमारा Economics कंप्लीट हो गया है और सोशल इश्यूज अभी परसों कवर हुआ है। ओके, अब मैं इस वीडियो के लास्ट में भी बताऊंगा कि हमारा नेक्स्ट बैच कब स्टार्ट हो रहा है। अगर आप लोग ज्वाइन होना चाहते हैं तो ज्वाइन हो सकते हैं, इसकी कोई भी फीस नहीं है, आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। वो डेट मैं इसके लास्ट में बता दूंगा। ओके, इस तरह से आप देख सकते हैं कि मैं आपको एक वन मंथ का प्लान देता हूँ कि आपको इस मंथ में क्या पढ़ना है, किस डेट को आपको कौन सी एनसीईआरटी पढ़नी है और उस एनसीईआरटी को आपको कि, कितने दिनों में पढ़ना है। जैसे इस एनसीईआरटी को आपको एक दिन में पढ़ना था, इसको दो दिन में पढ़ना था, इसको चार दिन में पढ़ना था, और उसके नाम भी बता देता हूँ। ओके, तो ये तो हो गया आपका वन मंथ का मैं प्लान दे देता हूँ। और इस सोशल इश्यूज का आप लोगों को मिल चुका है, ये टेलीग्राम पर जो लोग जुड़े हुए हैं उन लोगों को मिल गया होगा। और ये है, आप देख सकते हैं टास्क ऑफ द डे मैं देता हूँ।
इसमें मैं बताता हूँ डेली आपको क्या करना है। देखिए मैं यहाँ पर इसको जूम करके दिखाता हूँ। इसमें मैं आपको बताता हूँ कि आपको डेली क्या करना है। इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये 98 हमारा दिन है, जिस दिन हमने अपना प्रोग्राम स्टार्ट किया था उससे लगभग में आप 97 डेज गुजर चुके थे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 14 नवंबर वाला डेट था, उसके मैंने स्क्रीनशॉट लिया है। आप लोग अगर टेलीग्राम पर ज्वाइन होंगे तो आपको ये डेली मिलता होगा। अगर आप लोग ज्वाइन होना चाहते हैं तो आपको नीचे वो लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन हो सकते हैं, वहाँ पर आपको डेली ये मिलता है। इसमें देखिए मैं फर्स्ट नंबर पर देता हूँ कि इलेवेंथ क्लास की आपको जिस तरह से एनसीईआरटी पढ़नी है और उस एनसीईआरटी का नाम क्या है। साथ में मैं बताता हूँ आपको आज कितने पेज पढ़ने हैं। देखिए कितनी अच्छी चीज़ आपको मिल रही है, आपके पास एक बेस्ट मौका है तैयारी करने का। मैं जिसमें आपको सारे पेज भी बताता हूँ कितने पेज आपको पढ़ने हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि आपको रिवीजन करना है और इस दिन को आपको कौन सा रिवीजन करना है, ओके, और रिवीजन करना है कितना रिवीजन करना है ये भी बताता हूँ। साथ में आपको न्यूज़पेपर पढ़ना है, न्यूज़पेपर में आपको पढ़ के और उसको लिखकर आपको टेलीग्राम पर सेंड करना है, उसको मैं चेक करता हूँ। और शाम को पाँच बजे डेली टेस्ट होता है। देखिए कितने अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं। डेली आपका टेस्ट हो रहा है, आपको रिवीजन बताया जा रहा है, न्यूज़पेपर पढ़ाया जा रहा है, साथ में आपको एनसीईआरटी पढ़ाई जा रही है और साथ में मैं आपको लोकेशन देता हूँ। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैपिंग टास्क है, इसमें मैंने बताया कि आपको जो प्रायद्वीपीय भारत है वहाँ की फिजिकल मैप को आपको देखना है और इन सारी लोकेशन को आपको क्या करना है, लोकेट करना है। इन सारी लोकेशन को आपको एक कॉपी में लिखते जाना है, जैसे वन टू थ्री करके इस तरह से लिखते जाना है। फिर इनको आपको एक एटलस लेना है, एटलस एक बुक होती है जिन लोगों को नहीं पता जाकर के मार्केट से ले सकते हैं। जो एटलस है इसमें आपको खोजना है इन सारी लोकेशन को। खोजने के बाद आपको क्या करना है, एक ब्लैंक मैप लेना है। क्या लेना है, ब्लैंक मैप लेना है और इस ब्लैंक मैप में आपको लोकेट करके और इसी ब्लैंक मैप को आपको टेलीग्राम पर सेंड करना है। फिर मैं उसको चेक करता हूँ। जो लोग डेली सेंड करते हैं वो लोग जानते हैं, जो लोग नहीं जानते हैं वो लोग अब सेंड करिए, मैं चेक करके आपको दूंगा, ओके। और हमारा जो नेक्स्ट बैच है वो आपको स्टार्ट होगा जनवरी से। एक जनवरी है जब हमारा नया नया बैच स्टार्ट होगा, आप लोग उसमें ज्वाइन हो सकते हैं। और एक दिसंबर से, एक दिसंबर से जो हमारा मेंस का है, देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको फिर से दिखाता हूँ एक बार। देखिए नवंबर में हमारी सारी एनसीईआरटी यहाँ पर कवर हो जा रही हैं। देखिए हमारी सारी एनसीईआरटी यहाँ पर कवर हो जा रही हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, अब मेंस का अपना स्टार्ट करेंगे। हमने अपना जो फंडामेंटल था, सारी एनसीईआरटी थी वो पढ़ ली है। अभी हमने सिर्फ जो साइंस है उसकी एनसीईआरटी नहीं पढ़ी है, उन एनसीईआरटी को हम मेंस के साथ ही कवर करेंगे जब साइंस टेक पढ़ेंगे। तो हमारा देखिए सारा बेसिक आराम से कवर हो गया। जिन लोगों ने किया होगा उन्हें सिर्फ मैं पचास पेज पढ़ने के लिए देता हूँ। देखिए पचास पेज पढ़ते पढ़ते हमारा सब कुछ कवर हो गया। साथ में मैं आपकी और सारी चीज़ें भी कवर करा रहा हूँ, आपकी आंसर राइटिंग करा रहा हूँ, टेस्ट करा रहा हूँ, मैपिंग प्रैक्टिस करा रहा हूँ। तो ना केवल आपने एनसीईआरटी कवर की बल्कि आपने बहुत बड़ा एक सेक्शन कवर किया है, ओके।
तो अब हम लोग मेन से स्टार्ट करेंगे एक दिसंबर से। एक दिसंबर से आपको फिर से नया टैक्स मिला करेगा, जिसमें टैक्स थोड़ा ज़्यादा होगा। अभी तक आप लोगों के लिए कम टैक्स मिलता था, अब आप लोगों के लिए ज़्यादा टैक्स मिलेगा। साथ में एक जो लोग अब नए जुड़े हैं उन्हें जनवरी से इसका फिर से स्टार्ट होगा, जिसमें मैं एनसीईआरटी फिर से पढ़ाऊंगा, फिर उसके बाद हमारा मेंस का चलेगा। वो अलग है, उसकी वीडियो अगर आप लोग चाहते हैं तो मैं कंप्लीट एक वीडियो बना के डाल दूंगा कि कैसे आपको एडमिशन लेना है, जो भी फ्री है, केवल आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। ओके, कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, क्या करना है, वो सब कुछ। और देखिए जो Economics का सेकंड लेक्चर है वो आपको कल मिल जाएगा। चलिए इस video को मैं यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ। अगर कोई भी आपको डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर किसी भी सोशल साइट पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। उन सभी के लिंक्स आपको कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। चलिए धन्यवाद।